हेलो गाइज, नमस्कार, मैं हूं शुभम और दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपका जो भी इस तरह का calculator होता है, आपने देखा होगा दुकान पे अक्सर ये होता है, ठीक है। तो गाइज इसमें देखिए कुछ बटन्स होते हैं, उनका मैं आज आपको यूज़ बताने वाला हूं। जैसे कि ये जीटी, ठीक है, इसको बोलते हैं ग्रांड टोटल, इसका यूज़ क्या होता है, कैसे करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा इसके नीचे देखिए लिखा है MU, इसको बोलते हैं मार्कअप, ठीक है। तो इसका यूज़ कैसे करते हैं ये आपको बताऊँगा। इसके अलावा यहाँ पे तीन बटन और दिए हैं, ठीक है, M R C, M minus और एम प्लस, इन इन तीनों का यूज़ क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा जीटी का। तो जीटी यानी ग्रांड टोटल का यूज़ कैसे करते हैं, यहाँ पे आप लोग एग्जांपल के तौर पे समझ सकते हो। यहाँ पे फाइव इंटू थ्री लिखा है, प्लस सेवन इंटू फाइव लिखा हुआ है, ठीक है। तो नॉर्मली आप लोग जब करते होगे इसको तो यहाँ पे फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करते होगे और आंसर उसका कहीं लिख लेते होगे या फिर याद कर लेते होगे। इसके अलावा सेवन का फाइव से मल्टीप्लाई करके उसका जो भी आंसर होता होगा उसको याद करके बाद में ऐड कर लेते हो। मगर आप इसको डायरेक्टली भी इससे कर सकते हो। कैसे करते हैं वो देखिए। तो गाइस जैसे यहाँ पे लिखा है फाइव इंटू थ्री, तो गाइस वो हम यहाँ पे टाइप करेंगे। तो चलिए दोस्तों टाइप करते हैं फाइव इंटू थ्री और यहाँ पे इक्वल का बटन दबाएंगे तो ये हो गया हमारा फिफ्टीन। ओके, अब यहाँ पे हमको आगे का कैलकुलेशन ऐड करना है सेवन इंटू फाइव का। तो अब यहाँ पे मैंने ओके कर दिया। उसके बाद से अब हम लिखेंगे सेवन इंटू फाइव ओके, ठीक है, दोनों को मैंने ऐड कर लिया। अब यहाँ पे हम सिंपली ग्रैंड टोटल का बटन दबा देंगे तो ये देखिए हमारा आंसर आ गया फिफ्टी, ठीक है। तो I hope दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कैसे इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा गाइज यहाँ पे देखिए आंसर आया है फिफ्टी, वो जो मैंने आपको दिखा दिया ऊपर, ओके। अब इसके अलावा गाइज यहाँ पे बी वाला जो ऑप्शन है, बी वाले को कैसे ऐड करेंगे वो भी आप देख लीजिए। तो गाइज सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ एट इंटू टू, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं एट इंटू, ठीक है, टू, ओके। अब उसके बाद से आगे लिखा है four into seven, four into seven, okay, या ओके मतलब मैं बराबर बोल रहा हूँ, ठीक है। अब उसके अलावा लिखा है एट इंटू फाइव, तो यहाँ लिखेंगे एट इंटू फाइव, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे इक्वल का बटन दबाएंगे। अब इसके बाद ग्रैंड टोटल का बटन दबाएंगे तो ये देखिए एट्टी फोर आंसर आ गया, जो कि हमारा यहाँ पे आ रहा है एट्टी फोर, ओके। तो यहाँ पे आपको डायरेक्टली भी आप कैसे कर सकते हो मैंने आपको सिखा दिया, जीटी का यूज़ क्या होता है, कैसे करते हैं स्टेप बाय स्टेप। और इसके अलावा गाइज यहाँ पे नीचे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे मार्कअप MU का यूज़ क्या होता है उसका मैं आपको यूज़ बताने वाला हूँ। कैलकुलेटर में ये देखिए बटन होता है MU, उसका यूज़ कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज एग्जाम्पल के यहाँ समझिए, इसको बोलते हैं मार्कअप, ठीक है। इसको कॉस्ट प्रॉफिट डिस्काउंट के लिए यूज़ होता है, ठीक है। इसको बड़े ध्यान से समझिएगा तभी आपको समझ में आएगा। जैसे कि मान लीजिए कोई सामान है, आप नौ सौ रुपये खरीदे हो, ठीक है, और आपने उसमें सौ रुपये अपना मतलब जो भी आपका प्रॉफिट है वो आपने ऐड कर लिया, ठीक है। अब उसका दाम हो गया एक हज़ार रुपये।
और इसमें आप अगर अपने कस्टमर को बीस परसेंट का डिस्काउंट देना चाहते हो तो बीस परसेंट अपने इस एम आर जो भी आपका ये दाम है इसमें आप ऐड करोगे तो तब जाके उसका दाम कितना होगा। तो यहाँ पे वो वैल्यू यहाँ पे कैसे निकालते हैं, ठीक है, वो कैलकुलेटर मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको जैसे मान लीजिए नौ सौ प्लस सौ लिखा हुआ है, ठीक है, तो यानी एक हज़ार इसका दाम हुआ जितने में आप बेचोगे, मगर एक्चुअली आपको कस्टमर को दिखाना भी तो है कि ट्वेंटी परसेंट हम आपको डिस्काउंट दे रहे हैं, तो वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा। यानी आपकी एम आर पी जो उस पर लिखी रहेगी वो इतनी लिखी होगी, तब आप ट्वेंटी परसेंट का उसको डिस्काउंट दोगे तब जाके वो आपको एक हज़ार रुपये देगा, ठीक है, समझ गए होगे। तो दोस्तों अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे जैसे मान लीजिए मैंने टोटल लिख दिया एक हज़ार रुपये, ठीक है। अब इस पर हमको डिस्काउंट ऐड करना है कितना, ट्वेंटी परसेंट का, तब इसका दाम कितना हो जाएगा। तो यहाँ पे हम सिंपली मैंने लिखा एक हज़ार टाइप कर दिया है, उसके बाद से यहाँ पे मार्कअप बटन दबाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए छोटा सा MU लिख के आ गया है। मार्कअप दबाएंगे, कितने परसेंट का डिस्काउंट हमको ग्राहक को देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ट्वेंटी दबा देंगे, ट्वेंटी परसेंटेज, ठीक है। तो ये देखिए मैंने ज्यों ट्वेंटी परसेंट दबाया और परसेंट का बटन दबाया तब तुरंत आ गया बारह सौ पचास रुपये, ठीक है। तो यानी बारह सौ पचास रुपये हमको एम आर पी उसको दिखानी पड़ेगी कि भैया इस इसकी मान लीजिए कोई साड़ी है तो उसकी दाम देखिए बारह सौ पचास है और हम आपको बीस परसेंट का इसमें डिस्काउंट देंगे तो आपको एक हज़ार रुपये का आपको मैं दे रहा हूँ ये, ठीक है। समझ रहे होगे आप लोग मैं क्या कहना चाहता हूँ। सो गाइस एग्जाम्पल के अब मैं बताता हूँ आपको, बारह सौ पचास है, ठीक है। अब इसका मैं ट्वेंटी परसेंट आपको निकाल के दिखाता हूँ, माइनस करता हूँ इससे कितना, ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी परसेंट अगर हम माइनस करेंगे तो ये देखिए एक हज़ार रुपये आ गया। तो मैंने यहाँ पे वेरीफाई करके आपको दिखा दिया कि ये कैसे ये काम कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा गाइस दूसरा मैं आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल के लिए। तो दूसरा एग्जाम्पल समझिए दोस्तों। सो गाइस जैसे मान लीजिए कोई सामान है चार सौ रुपये का आप खरीद के लाते हो, सौ रुपये अपना प्रॉफिट ऐड करते हो, तो कुल मिला के आप उसे बेचोगे पाँच सौ का, ठीक है। मगर आपको कस्टमर को दिखाना है कि बीस परसेंट आप आप उसको डिस्काउंट दे रहे हो, ठीक है। तो यानी आप एम आर पी क्या उसको दिखाओगे कि भैया इस इस जो भी हमारा प्रोडक्ट है वो कितने का है और हम आपको बीस परसेंट डिस्काउंट देकर आपको पाँच सौ रुपये का दे रहे हैं, ठीक है। तो जो भी इसका जो भी आपका प्राइस है आप जिस पे बेच रहे हो उस पर कितना डिस्काउंट ऐड करना है, तो जितना भी आप देना चाहते हो वो आप कैसे कैलकुलेट करोगे वो देखिए इस अगला बी पॉइंट में सेम टू सेम इसी तरीके से ये भी होगा, तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सो क्या सबसे पहले यहाँ पे आपको पाँच सौ टाइप करना है। पाँच सौ मान लीजिए ये इतने का मेरा प्रोडक्ट है, ठीक है। अब हमको इस पर कितना कस्टमर को डिस्काउंट देना है वो मैं आप यहाँ पे टाइप करूँगा। तो यहाँ पे मान लो मैं उसे देता हूँ बीस परसेंट का डिस्काउंट, तो बीस परसेंट का डिस्काउंट देने के लिए सबसे पहले मैं मार्कअप का बटन दबाऊंगा। तो ये देखिए मार्कअप मोड जो है यहाँ पे ऑन हो गया है। अब इसके अलावा मैं उसे बीस परसेंट का डिस्काउंट देने के लिए बीस लिखूंगा और यहाँ पे परसेंटेज का ज्यों बटन दबाऊंगा तो यहाँ पे इसका दाम आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड होकर आ गया, तो छः सौ पच्चीस रुपये उसका दाम में लिखा हुआ जो होगा। मान लीजिए कोई भी कोई चीज़ वो खरीद रहा है, कोई साड़ी ही है, ठीक है, तो उसके पीछे जो भी इसका दाम एम आर पी दिखाऊंगा मैं उसको, वो इतना दिखाऊंगा और बीस परसेंट का डिस्काउंट देकर उसको मैं पाँच सौ रुपये का मतलब बेच दूंगा, ठीक है। तो इस तरह से हम करते हैं। अब गाइज हम वेरीफाई कर लेते हैं एक बार, छः सौ पच्चीस, ठीक है, माइनस करते हैं कितना, बीस परसेंट, बीस परसेंट अगर हम माइनस कर दें तो ये देखो पाँच सौ का उसको मैं बेचूंगा। I hope दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको क्रॉस वेरीफाई भी कर दिया कि कैसे ये हो रहा है, ठीक है। तो अगर जिसको नहीं समझ में आया ये चीज़, एक बार फिर से इस वीडियो को देख लो, आपको काफ़ी आसान तरीके से ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। सो गाइज आइए आपको बताते हैं कि M minus, M plus और एम आर सी का यूज़ कैसे करते हैं, यानी इन तीनों बटन का यूज़ कैसे करते हैं। स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें आप लोग सीख जाओगे। तो गाइज यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों ने देखा होगा, कई बार ऐसा होता है कि हमारा कुछ जो भी चीज़ें होती हैं, जैसे मान लीजिए कोई है क्वेश्चन, उसके आगे प्लस है और बाकी उसके बाद माइनस है, ठीक है। उसके बाद से अगर मान लीजिए कुछ भी लिखा है आगे, वो प्लस है या माइनस करके इसी तरह लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह के जब कैलकुलेशन होते हैं जिसमें प्लस माइनस दोनों का यूज़ हुआ हो, तो आप उसको इसमें कैसे करोगे, तो ये थोड़ा सा ऑड हो जाता है। तो इसको कैसे करते हैं, उसमें इन तीनों बटन का यूज़ होता है, कैसे करेंगे आप लोग उसे सीखिए, ठीक है। सो गाइस सबसे पहले जैसे एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, देखिए, ठीक है, फाइव इंटू थ्री लिखा हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूँगा फाइव इंटू थ्री, ओके, मैंने फाइव इंटू थ्री किया। अब उसके बाद से इसके आगे साइन क्या है, प्लस है, तो हम M plus वाला बटन दबाएंगे, ठीक है, ओके, मैंने दबा दिया M plus. अब उसके बाद से क्या है, टू इंटू थ्री करेंगे, टू इंटू थ्री करेंगे, मगर इसके सामने साइन कौन सा है ये हमको पता, माइनस है ना, तो माइनस के लिए हम M minus दबाएंगे, यहाँ पे M minus दबा दिया, ठीक है। अब इन सब का कैलकुलेशन का आंसर क्या होगा, उसके लिए हमको इक्वल बटन नहीं दबाना है, हमको दबाना है M R C. M R C दबा दिया तो यहाँ पे टोटल इसका जो भी प्लस माइनस हो के पूरा अपना आपस में कट पीट के यहाँ पे जो भी आंसर है नाइन आ गया, जो कि यहाँ पर हमारे कैलकुलेटर में भी आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे इन तीनों का क्या यूज़ है। आप लोग दोबारा देख लेना अगर ना समझ में आए। इसके अलावा मैंने यहाँ पे दो ही का एग्जाम्पल, एक दो ही लेकर एग्जाम्पल दिया है। यहाँ पे अगर प्लस माइनस करके कोई भी नंबर लिखा हो आपको उसी तरह कर लेना होता है, ठीक है। तो दोस्तों I hope आपको ये सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। तो अभी आप लोग चाहे तो अपनी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो अपने फ़ोन में इस चीज़ का। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आए तो वीडियो को यार लाइक करना, ठीक है। काफ़ी मेहनत की है इस वीडियो को बनाने में। और साथ ही साथ अगर आपको इसी तरह की और भी कोई नॉलेज जाननी है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर ऊपर वीडियो बना दूंगा। मिलता हूं मैं आपको इसी तरह की एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय एंड जय हिंद।